साई की बात। बच्चे, जो खोया है ना मेरे बच्चे, उससे कहीं बेहतर देने जा रहा हूँ तुम्हें मेरे बच्चे, कहीं बेहतर मेरे बच्चे। तुम्हें क्या लगता है कि तुमसे कुछ अगर लिया गया है तो उसके बदले तुम्हें कुछ मिलेगा नहीं? ऐसा हो ही नहीं सकता मेरे बच्चे। अगर मैं किसी से कुछ लेता हूँ, किसी भी बच्चे से, तो उससे बेहतर दो गुना कर कर और खूबसूरत कर कर ना मेरे बच्चे, मैं अपने बच्चे को देता हूँ आशीर्वाद के तौर पर, क्योंकि मैं अपने बच्चे से बहुत प्यार करता हूँ, बहुत प्यार। मैं चाहता हूँ मेरे हर एक बच्चे के पास में वो चीज़ हो, वो रिश्ते हो जो सबसे बेहतर हो, सबसे बेहतरीन और खूबसूरत हो। उनका दिल बहुत साफ़ हो, उनका मन बहुत साफ़ हो। मैं बस ये चाहता हूँ कि उनकी ज़िंदगी हमेशा मेरे बच्चे खिलखिलाती रहे, उनकी ज़िंदगी में कभी कोई दुख ना हो, कभी कोई कांटे ना हो। और अगर ज़िंदगी में कांटे होते भी हैं ना, तो मैं उनको निकाल कर बाहर फेंक देता हूँ और उनकी नई ज़िंदगी को नए तरीके से बनाता हूँ अपने हाथों से। और उनकी ज़िंदगी में एक एक शख्स, एक एक रिश्ता बहुत सोच समझ कर मैं उनकी ज़िंदगी में देता हूँ मेरे बच्चे, क्योंकि मैं अपने बच्चों को कभी भी दुखी नहीं देख सकता। जिस रिश्ते को लेकर मेरे बच्चे तुम परेशान हो, रो रहे हो ना, चिंता मत करो। तुम्हारी ज़िंदगी में एक ऐसा व्यक्ति आएगा मेरे बच्चे जो तुमसे बहुत प्यार करेगा, बहुत प्यार। और अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ, उदी ही है मेरे बच्चे, सिर्फ उदी है जो संजीवनी बनकर तुम्हारे शरीर पर काम करेगी मेरे बच्चे। उसे लेना शुरू करो। तुम जैसे ही उदी लोगे ना, देखना संजीवनी के जैसे काम करेगी मेरे बच्चे तुम्हारे शरीर पर। लेकिन लेना विश्वास से मेरे बच्चे, अगर विश्वास से लोगे ना तो देखना मेरे बच्चे सब कुछ ठीक हो जाएगा। और मेरे कुछ बच्चों के घर पर कुछ लोग ऐसे हैं जो बीमार हैं और वो इस कदर बीमार हैं कि वो दूसरों पर निर्भर रहते हैं, खुद से वो कुछ नहीं कर पाते हैं, उनका शरीर नहीं चलता है। तो मेरे बच्चे तुम बिल्कुल चिंता मत करो, बिल्कुल चिंता मत करो। मैं जानता हूँ कि तुम्हारे साथ क्या हो रहा है, तुम्हारे साथ क्या व्यतीत होती है, मैं सब जानता हूँ मेरे बच्चे। तुम्हें सबके अपशब्द सहने पड़ते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो तुम्हारे आसपास ऐसे हैं जो हमेशा तुम्हें बिना ताने मारे तो रहते नहीं हैं। लेकिन मेरे बच्चे तुम उस वक्त ना एक काम किया करो, हमेशा मेरे बच्चे हर वक्त साई राम साई राम साई राम करते रहा करो। अगर तुम ऐसा करोगे ना तो तुम्हें भी शक्ति मिलेगी और कहने वाले को भी मेरे बच्चे समझ आना शुरू हो जाएगी मेरे बच्चे। तुम देखना, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, तुम अगर ऐसा प्रयत्न करते रहोगे, अभ्यास करते रहोगे तो एक ना एक दिन मेरे बच्चे वो समझ जाएगा, वो समझ जाएगा कि तुम साईं के बच्चे हो, तुम पर मेरा आशीर्वाद है और वो कभी भी तुम्हें ताना नहीं मारेगा, तुम्हें गलत नहीं कहेगा मेरे बच्चे, कभी नहीं कहेगा।
और अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ कि मेरे बच्चे अपने आसपास लोगों की तरक्की देखकर मेरे बच्चे कभी भी मन में ईर्ष्या नहीं लानी चाहिए, कभी नहीं मेरे बच्चे। अगर वो तरक्की कर रहे हैं ना तो उसके पीछे उनकी बहुत मेहनत है मेरे बच्चे, बहुत मेहनत है। अगर तुम भी वो मेहनत करोगे तो तुम भी वहाँ तक पहुँच सकते हो, पहुँच सकते हो मेरे बच्चे। बस ईर्ष्या त्याग दो मेरे बच्चे। ईर्ष्या से ना मेरे बच्चे तुम खुद को खोखला कर लोगे, जो मैं बिल्कुल नहीं चाहता मेरे बच्चे कि तुम अपने आप को खोखला करो। और कुछ मैंने अपने बच्चों को स्वप्न में दर्शन दिए दिए ना मेरे बच्चे। हाँ मेरे बच्चे, मैं वही था जो तुमने देखा ना मेरे बच्चे, मैं वही था मेरे बच्चे। मैंने तुम्हें स्वप्न दर्शन दिए, तुम्हें सपने में आकर मेरे बच्चे मार्गदर्शन भी दिखाया दिखाया ना मेरे बच्चे। तो बस उसी रास्ते पर चलना जो संकेत दिया है, अगर उन्हीं रास्तों पर चलोगे तो हमेशा मेरे बच्चे तरक्की करोगे मेरे बच्चे। तुम्हारे साथ कभी कुछ गलत नहीं हो पाएगा, कभी नहीं, क्योंकि मैं होने नहीं दूंगा। और जिन रास्तों पर मैं चलने के लिए कहता हूँ ना, उन रास्तों पर चला करो मेरे बच्चे, रोज़ चला करो। और सुनो, आज मेरे बच्चे पच्चीसवां अध्याय साइंस और चरित्र का ज़रूर पढ़ना मेरे बच्चे, ज़रूर पढ़ना। तुम्हें कुछ समझ आएगा, तुम्हें कुछ वहाँ से संकेत मिलेगा मेरे बच्चे, संकेत मिलेगा। और अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ, तुम्हारा जो बच्चा है ना मेरे बच्चे, थोड़ा उन पर ध्यान देना शुरू करो। वो ऐसी चीज़ों में जा रहा है मेरे बच्चे जहाँ उसे कुछ करने को नहीं मिलता, तो वो बड़ों की बातों में ध्यान देता है, बहुत अपशब्द भी इस्तेमाल कर लेता है, जो मैं नहीं चाहता। मैं तुम्हें इसलिए समझा रहा हूँ मेरे बच्चे कि तुमने अपने बच्चे को बहुत अच्छी परवरिश दी है, तुम्हारा बच्चा बहुत अच्छा है, लेकिन कुछ ही महीनों से मेरे बच्चे वो ऐसे माहौल में है कि उस माहौल को ना मेरे बच्चे वो समझ नहीं पा रहा, और उस माहौल की वजह से ना मेरे बच्चे वो गलत रास्ते पे जा रहा है जो उसे जाना नहीं चाहिए। उसे रोको मेरे बच्चे, उसको शिक्षा की तरफ ध्यान लगाओ, उसका कुछ भी करके कैसे भी करके मेरे बच्चे उसे व्यस्त रखने की कोशिश करो। जो उसका मन करता है उसे वो करवाने की कोशिश करो। और ये कोशिश करो जब बड़े बात कर रहे हों तो वो बीच में ना बोले मेरे बच्चे, या वो वहाँ पर मौजूद ना हो, क्योंकि अगर ऐसा होगा ना तभी बच्चे का दिमाग, बच्चे का मन शिक्षा में लग पाएगा। अगर वो बड़ों की बातों में रहेगा तो वो कभी भी ना शिक्षा की तरफ नहीं बढ़ पाएगा मेरे बच्चे, कभी वो आगे नहीं बढ़ पाएगा। तो थोड़ा समझा करो मेरे बच्चे, थोड़ा ये छोटी छोटी बातों पर अगर तुम ध्यान नहीं दोगे तो कौन देगा मेरे बच्चे, ध्यान दिया करो। और अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ, जो तुमने मेरे आगे प्रार्थना की है मेरे बच्चे, जो मेरे आगे अर्जी लगाई है, वो मैंने स्वीकार कर ली है मेरे बच्चे, कर ली है। तुम बिल्कुल चिंता मत करो मेरे बच्चे, बिल्कुल चिंता मत करो। और अपने कुछ बच्चों से पूछना चाहता हूँ, तैयारी हो गई मेरे बच्चे? तुम्हारा मैं शिरडी में इंतज़ार कर रहा हूँ मेरे बच्चे। तुम शिरडी जल्दी जल्दी आ जाओ मेरे बच्चे। मुझे तुम्हारा बेसब्री से इंतज़ार है मेरे बच्चे, बेसब्री से इंतज़ार है। और मेरा कोई बच्चा है जो शिरडी का प्रसाद खाना चाहता है तो तुम्हारे ही माध्यम से मेरे बच्चे, उसके घर में मेरे बच्चे प्रसाद जाएगा मेरे बच्चे, वही तुम माध्यम बनोगे। और तुम्हारे माध्यम से किसी के घर पर मेरे बच्चे प्रसाद जाएगा मेरा मेरा कोई बच्चा है जिसे बहुत मन है मेरा प्रसाद का, मेरा उदी का, और तुम्हारे माध्यम से मेरे बच्चे वो उनके घर तक पहुंचेगा, तुम उसका माध्यम बनोगे मेरे बच्चे। और अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ, तुम्हारा बहुत मन करता है ना, बहुत दिल करता है ना अन्नदान करने का, तुम नहीं कर पाते अपने परिवार के चक्कर में, अपने परिवार की वजह से मेरे बच्चे, क्योंकि तुम पर थोड़ी सी बंदिशें हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो तुम चाह कर भी नहीं कर पाते हो, मेरी सेवा नहीं कर पाते हो। तो सुनो मेरे बच्चे, सबसे आसान तरीका है मेरे बच्चे, अगर तुम कुत्ते को रोटी डाल सकते हो ना, तो कुत्ते को रोटी डालो ना मेरे बच्चे, वो भी मुझ तक पहुंचेगी मेरे बच्चे, तुम्हारे साईं तक पहुंचेगी। अगर तुम एक मुट्ठी चावल चिड़ियों को डालते हो, सिर्फ एक मुट्ठी मेरे बच्चे, अगर गाय को रोटी खिलाते हो तो भी मेरे तक पहुंचेगी। अगर तुम बेजुबान जानवरों की सेवा करते हो तो वो सब सेवा तुम्हारे साईं तक पहुंचती है मेरे बच्चे। और कुछ मेरे बच्चे तो इतने प्यारे हैं ना कि उन्होंने मुझे कुत्ते के रूप में रोटी खिलाकर, खाना खिलाकर ना मेरी आत्मा को तृप्त किया मेरे बच्चे। जब मैं बहुत भूखा था, बहुत भूखा था, तब वो आए और उन्होंने मुझे भोजन अपने आप दिया। मुझे बहुत अच्छा लगा मेरे बच्चे। और उस वक्त मैंने तुम्हें आशीर्वाद भी दिया था मेरे बच्चे, तुम्हें दिया था। और सुनो मेरे बच्चे, अपने आप को दोषी ठहराना बंद करो। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो समय के साथ होती चली जाती हैं मेरे बच्चे, उसमें तुम्हारा कोई दोष नहीं है मेरे बच्चे। जो वक्त और हालात होते हैं ना, उनकी वजह से वो चीज़ें अपने आप हो जाती हैं। तो अपने ऊपर दोषी मत ठहराओ अपने आप को, बिल्कुल मत ठहराओ मेरे बच्चे, खुश रहो। आज का साई संदेश समाप्त हुआ।